दोस्तों, अगर आपके भी घर परिवार में बेटी है तो इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। केंद्र सरकार द्वारा कन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत बेटी को तोहफा दिया जा रहा है। दोस्तों, आपको अपनी बेटी के लिए दो सौ पचास रुपये जमा करने होंगे। दो सौ पचास रुपये जमा करने पर आपको पंद्रह लाख रुपए दिए जाएंगे। अब दोस्तों, यहाँ पर आपको किस प्रकार से यह लाभ मिलेगा उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों, आपको प्रति माह दो सौ पचास रुपये जमा करने हैं। यह पैसा आपको कब तक जमा करना होगा उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों, आपको इन पैसों का ब्याज भी दिया जाएगा। अब दोस्तों, इन पैसों का आपको कितना ब्याज मिलेगा उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों, बेटी की पढ़ाई से लेकर शादी तक का जो भी खर्च है वह दोस्तों आप आसानी से उठा पाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो पर आवाज़ करिएगा तभी आप यह संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को इसको ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्र सरकार द्वारा वैसे तो कई तरह की योजनाएं चलाई जाती है, जैसे कि आप सभी जानते हैं, जिसमें आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। ऐसी दोस्तों केंद्र सरकार द्वारा यह योजना चलाई गई है जिसका नाम है समृद्धि योजना, जिसमें दोस्तों आप सिर्फ दो सौ पचास रुपये से ही निवेश शुरू कर सकते हैं और आपकी बेटी की पढ़ाई के लिए, शादी के लिए पंद्रह लाख रुपए तक का पैसा आप सेव कर सकते हैं। अब दोस्तों, यहाँ पर जो पैसा आप जमा करेंगे उसका काफ़ी तगड़ा ब्याज आपको दिया जाएगा। साथ ही दोस्तों, आप यह पैसा कब तक जमा कर सकते हैं उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी दे देता हूँ। तो दोस्तों, केंद्र सरकार की इस स्कीम का नाम जैसे कि हमने आपको बताया है कि sukanya samriddhi yojana है। इस योजना में आप अपनी बेटी की पढ़ाई से लेकर और शादी तक का जो भी खर्च है वह आप आसानी से मैनेज कर सकते हैं। वहीं दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस योजना में एक माता-पिता या गार्जियन एक बेटी के नाम पर केवल एक ही अकाउंट खोल सकते हैं और दो अलग-अलग बेटियों की के नाम पर आप अकाउंट खोलना चाहते हैं, दो अकाउंट खोलना चाहते हैं, तो दोस्तों उसमें आपको कुछ ज़्यादा यानी कि आपको पाँच सौ रुपये प्रति माह जमा करने होंगे। एक बेटी के लिए दो सौ पचास रुपये और दूसरी बेटी के लिए भी आपको अलग से दो सौ पचास रुपये जमा करने होंगे। तो अगर आप दोनों बेटियों का अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो आप पाँच सौ रुपये आपको देने होंगे। आप अकाउंट किस प्रकार से खुलवा सकते हैं, अकाउंट खुलवाने के लिए आपको किन किन दस्तावेजों की ज़रूरत होगी, कहां पर जाकर आप अकाउंट खुलवा सकते हैं, उसके बारे में भी मैं आपको यहां पर जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों सबसे अच्छी बात तो ये है कि आपको इस स्कीम के अंतर्गत केवल पंद्रह साल तक ही निवेश करना होगा। पंद्रह साल तक ही आपको पैसे जमा करने हैं और जब आपकी बेटी इक्कीस साल की हो जाती है तो आप पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन यह पैसा दोस्तों आप अपनी बेटी की शादी के लिए ही निकाल सकते हैं और पूरा पैसा आपको दिया जाएगा। दोस्तों आपको बताना चाहते हैं कि जो पैसा आप जमा करेंगे उनका ब्याज भी आपको दिया जाएगा। अब दोस्तों आपको ब्याज कितना दिया जाएगा वह भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। दोस्तों इस समय सरकार की इस स्कीम में, इस स्कीम पर जो खाताधारक हैं, खाताधारकों को सेवन पॉइंट सिक्स फीसदी की दर से कंपाउंडिंग ब्याज का फ़ायदा दे रही है। इस स्कीम की ब्याज दरों को सरकार तीन महीने के बाद में रिवाइज करती है। यानी कि दोस्तों जो हाल ही में खाता धारकों को जिनके खाते खुले हुए हैं उनको जो अब ब्याज दिया जा रहा है उसकी कीमत यहाँ पर आप देख सकते हैं सेवन पॉइंट सिक्स फीसदी दर दिया जा रहा है। अब दोस्तों अब बात आती है कि आप अकाउंट कैसे खुलवा सकते हैं और कौन-कौन से दस्तावेज आपको जमा करने होंगे। तो दोस्तों आपको किसी भी पोस्ट ऑफिस या फिर बैंक में जाकर आप अपनी बेटी के लिए खाता खुलवा सकते हैं। दोस्तों इस योजना में आप अपनी बेटी के लिए खाता खुलवाने के लिए आपको पोस्ट ऑफिस में जाना होगा या फिर आप किसी भी बैंक में, जो भी आपके पास नज़दीकी बैंक है उस बैंक में आप जा सकते हैं और आप पोस्ट ऑफिस या फिर किसी भी बैंक में जाकर यह खाता ओपन करा सकते हैं। इसके लिए आपको दोस्तों सिर्फ बेटी का बर्थ सर्टिफिकेट यानी कि जन्म प्रमाण पत्र जमा करना होगा। साथ ही बच्ची और माँ-बाप का जो पहचान पत्र है वह भी आपको जमा करना होगा। बच्ची के फ़ोटो जमा करने होंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से आप अपनी बेटी को लाभ दिला सकते हैं। जब आप पंद्रह साल तक पैसा जमा करते हैं तो दोस्तों आपको पढ़ाई के लिए भी अट्ठारह वर्ष की जब आपकी बेटी हो जाती है तो आपको पढ़ाई के लिए पैसे दिए जाते हैं, पैसा आप निकाल सकते हैं। और जब आपकी बेटी इक्कीस साल की हो जाती है और आप शादी करना चाहते हैं तो शादी के लिए आपको सरकार द्वारा जो भी अमाउंट आपने जमा किया है वह अमाउंट और दोस्तों उसका ब्याज आपको एक साथ दे दिया जाएगा और आप आसानी से अपनी बेटी के लिए जो खर्च है वह अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा दोस्तों। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।